हेलो बच्चों, एनसीईआरटी गणित कक्षा 10 में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे प्रश्नावली 15.1 के प्रश्न संख्या 21 से। पीछे के जो सवाल हैं वो सारे हम हमारे अलग वीडियो में कर चुके हैं, तो हम प्रश्न संख्या 21 से शुरू करते हैं। 144 बाल पेनों के एक समूह में 20 बाल पेन खराब हैं और शेष अच्छे हैं। आप वही पेन खरीदना चाहेंगे जो अच्छा हो, परंतु खराब पेन आप खरीदना नहीं चाहेंगे। दुकानदार इन पेनों में से यादृच्छिक एक पेन निकाल कर आपको देता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि आप वह पेन खरीदेंगे, आप वह पेन नहीं खरीदेंगे? तो बच्चों, हम वही पेन खरीदेंगे जो पेन अच्छा होगा, और जो पेन अच्छा नहीं होगा उसको हमें नहीं खरीदेंगे। तो यहाँ पर बच्चों कुल पेन हमारे पास 144 हैं और उसके अंदर से ख़राब पेन है 20, तो हमारे पास अच्छे पेन कितने बच जाएंगे, 124। अब कुल पेन 144 हैं तो कुल संभावित परिणाम भी कितने हो जाएंगे, 144। अब इसने फर्स्ट पार्ट में कहा कि आप वह पेन खरीदेंगे, इसकी क्या प्रायिकता है। दुकानदार उन पेनों के अंदर से एक पेन को निकाल के आपको देता है, जिसकी प्रायिकता क्या होगी कि आप वह पेन खरीदेंगे। तो बच्चों पर प्रश्न में दे रखा है कि आप वही पेन खरीदेंगे जो अच्छा होगा। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि फर्स्ट पार्ट में इसने ये पूछ रखा है कि अच्छा पेन आने की प्रायिकता क्या होगी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे पी प्रायिकता पेन खरीदेंगे, पेन खरीदेंगे, इसकी प्रायिकता क्या होगी। तो हम वही पेन खरीदेंगे जो अच्छा होगा। तो यहाँ पर अच्छे पेन कितने हमारे पास, 124। तो पेन खरीदने के अनुकूल परिणामों की संख्या हो जाएगी 124 और कुल संभावित परिणाम हमारे पास है 144। तो ये हमारे पास आ जाएगा इकतीस बटे छत्तीस। अब दूसरा पार्ट है इसका। दूसरे पार्ट में ये कहा है कि आप वह पेन नहीं खरीदेंगे। तो इसका मतलब क्या है कि हम वो पेन नहीं खरीदेंगे जो ख़राब होगा, मतलब वो पेन क्या आएगा, ख़राब। तो इसमें हमें बताना है प्रायिकता पेन नहीं खरीदेंगे। तो बच्चों यहाँ पर हम वो पेन नहीं खरीदेंगे जो ख़राब होगा, यानी कि हम एक तरह से बताना कि ख़राब पेन आने की प्रायिकता क्या है। तो ख़राब पेन हमारे पास है बीस, बीस बटे कुल संभावित परिणाम वो हमारे पास है एक सौ चवालीस। तो ये आ जाएगा आपके पास दो से काटने पर दस और ये बहत्तर, फिर काट देते हैं दो से पाँच बटे छत्तीस, ये इसका आंसर हो जाएगा।
प्रश्न संख्या बाईस है, उदाहरण तेरह को देखिए। नंबर एक, निम्नलिखित सारणी को पूरा कीजिए। नंबर दो है, एक विद्यार्थी यह तर्क देता है कि यहाँ कुल ग्यारह परिणाम और यानी कि एक दो से लेकर के बारह तक कुल ग्यारह परिणाम दिए हुए हैं, अतः प्रत्येक की प्रायिकता एक बटा ग्यारह है। क्या आप इस तर्क से सहमत हैं? सकारण उत्तर दीजिए। इस प्रश्न में बच्चों उदाहरण नंबर तेरह का जिक्र किया गया है। दो पासों को एक साथ फेंका गया है। तो बच्चों जब भी दो पासों को एक साथ फेंकते हैं तो कुल संभावित परिणाम हमारे पास आते हैं छः गुणा छः छत्तीस। ये बात आपने ध्यान में रखनी है। तो इस उदाहरण में नीचे दे भी रखा है छत्तीस के छत्तीस जो संभावित परिणाम हैं वो कुल संभावित परिणाम वो इस उदाहरण में नीचे दे रखे हैं। यहाँ पर हमने बच्चों सारणी बना ली है। तो यहाँ पर दो पार्ट हैं। तो पहले पार्ट में हमें क्या बताना है कि दो पासों को एक साथ फेंका जाता है तो दोनों पासों की संख्याओं का जोड़ दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात इस तरह से बारह तक कि उन दोनों पासों की संख्याओं का जोड़ ये आने की प्रायिकता क्या होगी, हमें वो बतानी है। तो पहले फर्स्ट पार्ट को करते हैं। बच्चों देखो यहाँ पर मैंने कहा था कि दो पासों को अगर एक साथ फेंकते हैं तो कुल संभावित परिणाम जो हमारे होते हैं वो होते हैं छत्तीस। है कि दोनों पासों की संख्याओं का जोड़ दो आने की प्रायिकता। तो बच्चों दोनों पासों की संख्याओं का जोड़ दो कब आएगा? जब दोनों पासों में क्या आए, एक एक आए, यानी कि पहले पासे में भी एक आए और दूसरे पासे में भी एक आए, तब होगा दोनों का जोड़ दो। और इसके अलावा कोई चांस नहीं है कि दोनों का जोड़ दो आए, तो एक एक आएगा। तो यहाँ पर परिणाम हमारे पास हो गया एक, तो एक बटा छत्तीस हो जाएगा। फिर है दोनों पासों की संख्याओं का जोड़ तीन आए, तो यहाँ पर तीन कैसे आ सकता है? तीन ऐसे आ सकता है कि पहले पासे में आ जाए एक और दूसरे में आ जाए दो। बच्चों पाँच सौ के ऊपर संख्या एक से छः तक लिखी होती है, ये ध्यान रखना आपने। या फिर इस तरह हो सकता है पहले में आ जाए दो और दूसरे में आ जाए एक, तो एक परिणाम ये हो सकता है। तो कुल परिणाम कितने हो गए? दो। तो ये हो जाएगा दो बटे छत्तीस, क्योंकि कुल संभावित परिणाम हमारे पास है छत्तीस। इसके बाद है कि दोनों पासों की संख्याओं का जोड़ चार आए, तो चार कैसे आ सकता है? पहले में एक आ जाए, दूसरे में तीन आ जाए, या पहले में दो दूसरे में भी दो आ जाए, या फिर पहले में दो और दूसरे में सॉरी पहले में तीन और दूसरे में एक आ जाए, ये हो सकता है। तो कुल कितने हो गए ये? तीन। इसके लिए हो जाएगा तीन बटा छत्तीस। अगला है दोनों पासों की संख्याओं का जोड़ पाँच आए, तो पाँच के लिए कैसे आ सकता है पाँच? या तो पहले में आ जाए एक, दूसरे में चार, या पहले पासे में दो, दूसरे में तीन, या फिर पहले में आ जाए तीन और दूसरे में दो, या फिर पहले में चार और दूसरे में एक आ जाए। तो कितने परिणाम हो गए ये? एक, दो, तीन, चार। तो चार बटे छत्तीस। आगे पूछा है कि दोनों पासों की संख्याओं का जोड़ कितना आए? छः आए। तो छः के कैसे आ सकता है छः? पहले पासे में आए एक, दूसरे में आए पाँच, ये हो सकता है। या पहले पासे में आ जाए दो और दूसरे में आ जाए चार, या फिर पहले पासे में आ जाए तीन और दूसरे में भी आ जाए तीन, या फिर पहले पासे में आ जाए चार और दूसरे में आ जाए दो, या फिर पहले पासे में आ जाए पाँच और दूसरे में आ जाए एक, ये हो सकते हैं। इसके अलावा कोई और नहीं हो सकता। ये हो गए एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो पाँच बटे कुल परिणाम है छत्तीस, पाँच बटे छत्तीस। फिर है जोड़ सात आए, सात कैसे आ सकता है? पहले में आए एक, दूसरे में छः, पहले पासे में आ जाए दो और दूसरे में आ जाए पाँच, या फिर पहले पासे में आ जाए तीन, दूसरे में आ जाए चार, या फिर पहले में आ जाए चार और दूसरे में आ जाए तीन और दूसरे में आ जाए दो, ये हो सकता है। या फिर पहले में आ जाए छः और दूसरे में आ जाए एक, ये हो सकता है। तो कुल कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये हो जाएंगे छः बटे छत्तीस। आगे है कि दोनों पासों की संख्याओं का जोड़ नौ आए। आठ के लिए तो इसमें दे रखा है, वैसे हम आठ का भी कर लेते हैं। आठ के लिए क्या क्या हो जाएगा? दोनों पासों की संख्याओं का जोड़ आठ है, उसके लिए क्या क्या हो सकता है अनुकूल परिणाम? पहले में आ जाए दो, दूसरे में आ जाए छः, ये हो सकता है आठ, तब हो सकता है जोड़। पहले में आ जाए तीन, दूसरे में आ जाए पाँच, ये हो सकता है। पहले में आ जाए चार, दूसरे में भी आ जाए चार, ये हो सकता है। या फिर पहले में आ जाए पाँच और दूसरे में आ जाए तीन, ये हो सकता है।
या फिर पहले में आ जाए छः और दूसरे में आ जाए दो, ये हो सकता है। तो यही परिणाम होंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच परिणाम। तो पाँच बटे छत्तीस, तो इसके लिए हो जाएगा पाँच बटे छत्तीस। अब निकालेंगे हम नौ के लिए कि दोनों का जोड़ कितना है नौ, उसके परिणाम निकालेंगे। तो नौ, तो बच्चों नौ जोड़ कैसे हो सकता है कि पहले पासे पर एक आए, दूसरे पर कितना चाहिए हमें आठ, लेकिन दूसरे पर आठ तो होता ही नहीं, छः से ऊपर संख्या ही नहीं होती, तो एक आठ नहीं हो सकता। पहले पे दो आए, दूसरे पे छः आए, ये भी नहीं हो सकता क्योंकि दो और छः आठ हुआ। तो पहले पर आए तीन और दूसरे पर आए छः, ये हो सकता है। या फिर पहले पे आए छः और दूसरे पे आए तीन, ये हो सकता है। या फिर पहले पर आए चार, दूसरे पे आए पाँच, तब नौ हो सकता है। या पहले पे आए पाँच, दूसरे पे आए चार, ये हो सकता है। तो कुल परिणाम हो गए एक, दो, तीन, चार। तो हमारे पास कुल परिणाम हो जाएंगे तीन छः, छः तीन, चार पाँच और पाँच चार, यानी चार परिणाम एक, दो, तीन, चार, तो चार बटे छत्तीस हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख देंगे हम चार बटे छत्तीस। फिर हम निकालेंगे दस के लिए कि दोनों पासों की संख्याओं का योग दस किस तरह से आ सकता है। दस के लिए कैसे होगा, पहले मान लो पहले पासे को उछाला, उसके ऊपर आ जाए चार और दूसरे में आ जाए छः, तो जोड़ दस हो सकता है। पहले को उछाला उसमें आ जाए पाँच, दूसरे में भी आ जाए पाँच, उसके लिए हो सकता है। या फिर पहले में आ जाए छः और दूसरे में आ जाए चार, तब जोड़ दस हो सकता है। इसके अलावा तो और कोई परिणाम नहीं होगा। तो कुल कितने हो गए, एक, दो, तीन। बस आपको ये ध्यान रखना है कि पासे पर संख्याएं एक से लेकर के छः तक होती हैं। तो ये हो जाएगा तीन बटा छत्तीस। अब निकालेंगे ग्यारह के लिए। ग्यारह के लिए कैसे हो सकता है कि पहले में आ जाए पाँच, दूसरे में छः, या पहले में छः दूसरे में आ जाए पाँच, तो ग्यारह हो सकता है। इसके अलावा और कोई नहीं होगा। तो कुल परिणाम हो गया यहाँ पर दो। तो ग्यारह के लिए हो जाएगा दो बटा छत्तीस। फिर अब बारह के लिए, तो बारह के लिए क्या होगा, बारह के लिए एक ही परिणाम हो सकता है। कब, जब दोनों में क्या आए छः छः, तभी दोनों का जोड़ बारह हो सकता है। तो इसके लिए परिणाम हो जाएगा अनुकूल एक कुल छत्तीस, तो एक बटा छत्तीस। तो इस प्रकार से आप इस प्रश्न को, तो इस प्रकार से आप इस पूरे प्रश्न के पहले पार्ट को आसानी से कर सकते हैं।
इसका दूसरा पार्ट है, इसमें एक विद्यार्थी कहता है कि यहाँ कुल ग्यारह परिणाम हैं और प्रत्येक की प्रायिकता एक बटा ग्यारह है। तो ये बिल्कुल गलत कथन है बच्चों। यहाँ पर सबकी प्रायिकताएं अलग अलग आ रही हैं, किसी की एक बटा छत्तीस, किसी की दो बटा छत्तीस, किसी की तीन बटा छत्तीस, किसी की चार बटा छत्तीस, यानी कि सबकी प्रायिकताएं क्या हैं, अलग अलग हैं, सभी एक समान नहीं हैं। तो उसने कहा है कि सभी की प्रायिकता क्या है, एक समान है, एक बटे ग्यारह। तो हम इस बात से सहमत नहीं है कि सभी की प्रायिकता समान आएगी। यहाँ पर सभी की प्रायिकताएं क्या होंगी, अलग अलग होंगी। क्यों? क्योंकि सभी जो परिणाम है वो समप्रायिक नहीं है। कारण में क्या लिखेंगे कि यहाँ पर जो परिणाम है वो समप्रायिक नहीं है, सबकी प्रायिकताएं अलग अलग हैं, एक बटा ग्यारह प्रत्येक की नहीं है। हम इससे सहमत नहीं हैं। क्यों? क्योंकि प्रश्न संख्या तेईस है, एक खेल में एक रुपये के सिक्के को तीन बार उछाला जाता है और प्रत्येक बार का परिणाम लिख दिया जाता है। तीनों परिणाम समान होने पर अर्थात तीन चित या तीन पट प्राप्त होने पर हनीफ खेल में जीत जाएगा, अन्यथा वह हार जाएगा। हनीफ के खेल में हार जाने की प्रायिकता परिकलित कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर एक रुपये के सिक्के को तीन बार उछाला गया है, तो एक रुपये के सिक्के को तीन बार उछाले या तीन सिक्कों को एक साथ उछालें एक बार, परिणाम दोनों में समान आएंगे। कितने आएंगे वो? आठ। तो यहाँ पर कुल संभावित परिणाम हो जाएंगे आठ। क्यों? क्योंकि एक सिक्के को तीन बार उछाला गया है। और इसमें क्या है कि तीनों परिणाम समान होने पर, यानी या तीनों बार या तो जीत आए या तीनों बार पट आए, तभी हनीफ खेल में जीत पाएगा, अन्यथा वो क्या है, हार जाएगा। तो हमें हार जाने की प्रायिकता बतानी है। तो हार जाने की प्रायिकता यानी कि सबसे पहले ये सोचो कि वो कब हारेगा, जब तीनों बार परिणाम समान नहीं आएंगे। तो यहाँ पर हमें बताना है कि तीनों बार परिणाम समान नहीं आने की प्रायिकता क्या होगी। तो यहाँ पर बच्चों कुल संभावित परिणाम हो जाएंगे आठ, क्योंकि सिक्के को तीन बार उछाला गया है। अब पहले हम लिखेंगे कि वो आठ परिणाम कौन-कौन से होंगे। तो ये परिणाम हो सकते हैं आठ परिणाम, इसके अलावा और कोई परिणाम नहीं हो सकते। ये हमारे पास है कुल संभावित परिणाम। अब इसमें पूछा है कि उसके हार जाने की प्रायिकता क्या होगी, तो वो तब हारेगा जब तीनों बार एच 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 या टी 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 नहीं आए। एक तो इस केस को छोड़ देते हैं हम, इस केस को अगर ये केस होता है तो वो जीतेगा, एक जब तीनों बार टी आएगा तब जीतेगा। तो इनको दोनों को छोड़ करके बाकी इनमें से, इन छः में से कोई भी आएगा तो वो क्या करेगा, हार जाएगा। तो यहाँ पर उसके हारने की जो प्रायिकता है वो क्या, वो निकालनी है हमें। हारने की हार की हारने की प्रायिकता क्या हो जाएगी? हारने के अनुकूल परिणाम कितने हो गए, यानी कि छः, एक दो तीन चार पाँच छः, इन छः में से कोई भी आएगा तो वो हारेगा। और बटे है कुल, कुल हमारे पास है आठ, छः बटे आठ, तीन बटे चार, ये इसका आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या चौबीस है, एक पासे को दो बार फेंका जाता है, इसकी क्या प्रायिकता है कि नंबर एक किसी पाँच किसी भी बार में नहीं आएगा, नंबर दो पाँच कम से कम एक बार आएगा। अब संकेत दे रखे है कि एक पासे को दो बार फेंकना और दो पासों को एक साथ फेंकना एक ही बात है, एक ही प्रयोग माना जाएगा। तो दो पासों को, एक पासे को हमने दो बार फेंका है तो कुल संभावित परिणाम हमारे हो जाएंगे छत्तीस। इस प्रश्न में बच्चों कुल संभावित परिणाम हो जाएंगे छत्तीस, क्योंकि एक पासे को दो बार फेंका गया है। हमें बताना है कि किसी भी बार पाँच नहीं आएगा, इसकी प्रायिकता क्या होगी, और पाँच कम से कम आएगा एक बार, इसकी प्रायिकता क्या होगी, वो हमें बतानी है। तो हमारे पास बच्चों कुल परिणाम है वो छत्तीस हैं, तो हमें बताना है कि पाँच कब नहीं आएगा। तो हम वो परिणाम निकाल लेते हैं कि जिनमें पाँच आएगा और फिर उनमें से कुल में से वो घटा देंगे तो वो बच जाएंगे जिनमें पाँच नहीं आएगा। तो पाँच किन किन में आ सकता है पहले वो निकाल लेते हैं हम। पाँच आ सकता है जब पहली बार में एक आ जाए और दूसरी बार में पाँच आ जाए, इसमें आएगा पाँच। पहली बार में दो आए, दूसरी बार में पाँच आए, इसमें पाँच आ रहा है। या फिर पहली बार में तीन, दूसरी बार में पाँच, पहली बार में चार, दूसरी बार में पाँच, पहली बार में पाँच, दूसरी बार में भी पाँच, या फिर इसके अलावा छः पाँच हो सकता है कि पहली बार में छः आ जाए, दूसरी बार में पाँच आ जाए, या फिर हो सकता है पहली बार में पाँच, दूसरी बार में एक, या फिर पहली बार में पाँच, दूसरी बार में दो, पहली बार में पाँच, दूसरी बार में तीन, पहली बार में पाँच, दूसरी बार में चार, या पहली बार में पाँच, दूसरी बार में छः, ये हो सकता है। तो परिणाम हमारे पास हो गए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। कुल हमारे पास ये ग्यारह परिणाम हो गए जिनके अंदर पाँच आ रहा है। हमें बताना है कि पाँच नहीं आए, तो इतने परिणाम कितने बच गए जिनके अंदर पाँच नहीं आएगा। कुल हमारे पास थे छत्तीस, ग्यारह के अंदर पाँच आ रहा है तो पच्चीस के अंदर पाँच नहीं आएगा। तो पाँच नहीं आने के अनुकूल परिणाम हमारे पास हो जाएंगे पच्चीस।
तो फर्स्ट पार्ट में हो जाएगा 25 अनुकूल बटे कुल 36, ये आंसर हो जाएगा। दूसरा है एक बार कम से कम पाँच आएगा। अब दूसरे पार्ट में बताना है कि पाँच कम से कम एक बार आएगा। तो ये परिणाम हमने अभी लिखे थे, इन परिणामों के अंदर पाँच कम से कम एक बार, कम से कम एक बार का मतलब है कि एक बार तो आए या दो बार भी आ सकता है। तो इनके अंदर ये सब में एक एक बार है, यहाँ पर दो बार भी तो कोई बात नहीं, क्योंकि कम से कम एक बार का है, ये भी इसके अंदर आएगा। तो ये हमारे परिणाम ऐसे ग्यारह परिणाम हैं जिनके अंदर पाँच कम से कम एक बार आ रहा है, तो अनुकूल परिणाम हो जाएंगे यहाँ पर ग्यारह। तो प्रायिकता पाँच कम से कम एक बार आएगा, इसकी हो जाएगी ग्यारह अनुकूल बटे कुल छत्तीस, ग्यारह बटे छत्तीस। ग्यारह परिणाम ऐसे हैं जिनके अंदर पाँच कम से कम एक बार आ रहा है और पच्चीस परिणाम ऐसे हैं जिनके अंदर पाँच एक बार भी नहीं आ रहा है। प्रश्न संख्या पच्चीस है, निम्नलिखित में से कौन से तर्क सत्य हैं और कौन से असत्य हैं, सकारण उत्तर दीजिए। तो बच्चों यहाँ पर हमें ये बताना है कि कौन सा कथन सत्य है और कौन सा असत्य है। पहला, यदि दो सिक्कों को एक साथ उछाला जाता है तो उसके तीन संभावित परिणाम दो चित, दो पट या प्रत्येक एक बार है, अतः इनमें से प्रत्येक परिणाम की प्रायिकता एक बटा तीन है। तो ये कथन बच्चों पूरी तरह से गलत है। क्यों? क्योंकि दो सिक्कों को हम उछालेंगे एक साथ तो वहाँ पर कुल परिणाम हमारे पास आएंगे चार, तीन नहीं आएंगे, चार आएंगे, और वहाँ पर प्रत्येक की प्रायिकता होगी वो अलग-अलग होगी, एक बटा तीन नहीं होगी। क्यों नहीं होगी, आओ देखते हैं इसको। जब हम दो सिक्कों को उछालेंगे तो हमारे पास कुल संभावित परिणाम आएंगे चार, कौन-कौन से? तो यहाँ पर बच्चों प्रायिकताएं हैं वो अलग-अलग हैं सबकी, ये समप्रायिक नहीं है। एक तो यहाँ पर परिणाम तीन नहीं चार आ रहे हैं और इनकी प्रायिकता वो अलग-अलग है। दोनों बार चिताए, दोनों बार पटाए, या पहली बार चित फिर पट, या पहली बार पट फिर चिताए। तो यहाँ पर चार परिणाम है और सभी के जो प्रायिकता है वो अलग-अलग है। दोनों बार चित आने की जो प्रायिकता है वो हो जाएगी हमारे पास, यहाँ से देखें हम कि दोनों बार चित आए उसकी प्रायिकता हो जाएगी एक बटा चार। दोनों बार पट आए, दोनों बार पट के लिए भी अनुकूल परिणाम हमारे पास एक है तो एक बटा चार। पहली बार चित आए उसकी प्रायिकता क्या होगी, पहली बार चित, यहाँ पर भी पहली बार चित है, यहाँ पर भी पहली बार चित है, तो दो बटे चार। इसी प्रकार पहली बार पट आए उसकी प्रायिकता क्या होगी, पहली बार पट यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, तो दो बटे चार। तो ये प्रायिकताएं होंगी, प्रायिकताएं ये सब अलग अलग हैं, चारों की चारों समान नहीं हैं, तो इसलिए ये असत्य होगा। तो कारण में आप लिख सकते हैं कि कुल संभावित परिणाम यहाँ पर चार होंगे और सभी की प्रायिकता होगी वो एक बटा तीन नहीं होगी। इसका सेकंड पार्ट है, यदि एक पासे को फेंका जाता है तो इसके दो संभावित परिणाम एक विषम संख्या या एक सम संख्या है, अतः एक विषम संख्या ज्ञात करने की प्रायिकता एक बटा दो है। अब यहाँ पर एक पासा है तो कुल संभावित परिणाम हमारे पास हो जाएंगे छः। अब बच्चों पासे के ऊपर संख्याएं एक से लेकर के छः तक होती हैं और उसके अंदर सम भी होती हैं और विषम भी। तीन सम होती हैं और तीन विषम। सम कौन कौन सी? दो चार छः। विषम एक तीन पाँच। तो सम और विषम संख्याएं बराबर बराबर होती हैं, तो वहाँ पर सम आने की प्रायिकता और विषम आने की प्रायिकता दोनों क्या होंगी? बराबर होंगी। तो ये कथन क्या हो जाएगा? सत्य। पी प्रायिकता विषम, विषम संख्याएं हमारे पास हैं एक से छः तक तीन, एक तीन और पाँच, और कुल हमारे पास परिणाम है छः, अनुकूल तीन, विषम के अनुकूल तीन, कुल छः, तो एक बटा दो। तो यहाँ पर ये जो कथन है ये सत्य होगा। तो प्यारे बच्चों हमारी प्रश्नावली यहाँ पर आज ख़त्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको सारे प्रश्न अच्छे से समझ में आए होंगे। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।